हेलो फूरीज, स्वात खजाना में आपका बहुत बहुत स्वागत है, मैं पल्लवी आज हम बनाएंगे वरत के लिए नालोन साबुदाना का चीवडा ये काफी चटपटा होता है और बहुत दिन तक आप इसे स्टोर करके रख सकते हो तो चलो पहले सामगरी देख लेते हैं और बनाना स्टाट करते हैं सामगर में हमने नालोन साबुदाना लिया है, ये कुछ इस तरह से होता है, लगबग ये 200 ग्राम है मुंख फली ली है, दो बड़े आलो ली है, जिसे हमें पिल कर लेना है रोस्टेट काजू, किश्मिश, हरी मेर्चे, लाल मिर्चे का पावडर, काला नमक, निम्बु सत्व, शक्कर का पावडर, नमक और तलने के लिए तेल लिया है हमने हादा लिठर, सबसे पहले हमने आलो को पील करके पानी में रख दिया है और उसका जो एक्स्ट्रा पानी है वो हम इसे निकाल लेंगे, क्योंकि हमें ये तेल में अच्छे से फ्राइ करने ना है, इसलिए हम एक्स्ट्रा पानी इसका निकाल लेते हैं अभी नेक्स्ट्रेप की तरफ बढ़ते हैं, हमने कडाई ली है उसमें तेल डाल दिया है और गया शुरू कर दिया है, तेल को अच्छे से गरम होने देना है अभी हम इसमें मंगफली डालेंगे और गोल्डन कलर आने तक हम इसे अच्छे से फ्राइ कर लेंगे अच्छे से गोल्डन कलर आ गया है इसे मंगफली को अभी हम इसे एक टीशू पेपर पे निकाल लेते हैं अभी हम नाइलोन साबुदाना को फ्राइ करेंगे, थोड़ा साबुदाना हम इसमें डालेंगे और अच्छे से tidal अंदर से भी अच्छे से फ्राइ कर लेंगें, ईसलिए ? छोड़ास प्रुदाना ये थोड़ा साबुदाना करके दालेंगे डेंगे एकदम करा रहां फुला हुआ फूलों की तरह अग्दम ये नाइलोन साबुदाना फूली गया है प्टिस्व पेपर में निकालव कर गेंगे। और ऐसे ही करके आपको सभी आलो को फ्राइ कर लेना है और टीशु पेपर में निकाल लेना है अभी हमने हरी मिर्चे इसमें डाल दी है हरी मिर्चे को एकदम करा रहा और गोल्डन कलर आने तक हमें से फ्राइ कर लेना है अभी हम इसे एक टीशु पेपर में निकाल लेंगे शनी रिएन ज़िश संवा डाल दे रहे है इसमें इसमें निम्बू सत्वा डाल दे रहे है । शक्कर का पाउडर हम डालेंगे शक्कर कम या ज़ादा आपके डेस की हिसाब से आप कम ज़ादा कर सकते हैं रेट चिली पावडर डाल दे रहे हैं एक छोटा चमच और हम स्वात की हिसाब से नमक डालेंगे करिब एक चमच काफी होगा अब इन सब ही चीजहों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है देखिए हमारा जो साबुदाना चीवड़ा है वो वाष के लिए तैयार है आप इसे स्टोर करके रख़िया ये नाईलोन साबुदाना का चीवड़ा बहुत दिन तक अच्छे से रता है सिर्फ आप इसे एरिटर कंटेनर में स्टोर करके रखिए यह रेसिपी इस वरत में आप ज़रूर बना के देखिए और मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताईएगा अगर यह वीडियो और रेसिपी आपको अच्छी लगे तो लाइक और शेर ज़रूर कीजेगा और चैनल को सब्सक्राब कीजे और हाँ बेल आइकोन को ज़रूर प्रिस कीजे अपकमिंग वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए तो चलो फिर नेक्स्ट विक मिलते हैं एक नए रेसिपी के साथ स्वात खजाना के किच्चन में तब तक के लिए, बाई, तेंक यू